तो हमारी आवाज सरकार तक पहुशाने वाले हमारे स्रिमान भूगणाजी है और आप में तो बताया है कि मैंने दिल्ली तक और बंबई तक बड़े-बड़े इनके सभाव में जाता हूँ, बड़े-बड़े कठाकारों के कठाव में रहता हूँ तो आपका जो लक्ष्य है, वह है कि जो आपने अभीमन्यू के बाद बताई, तो आप उसको बरतमान में लाना चाहरे हैं, भर यह तो कठावं के बात हैं, बरतमान में अभीमन्यू कों है? तो आपने मुग सुना दिया, आपने कहा कि गंगा गौमूग से निकली है, और कठा आए आए है कि राजा सवेर के साध अचारत कुत्रों को दा रहा है, यह तो हमारी पुराणों के बाद भात हो भी सत्या है, गलत बात नहीं है, यह धारत बात है, लेकिन आप उसको आदलुक्ति में लाने चाहरा हैं, तो आपने कहा कि गंडा गौभुग से निकलती है, तो हम पुस्टर मेडिया से सभी जुड़े हुए हैं, लेकिन गौभुमुक्त आपस वास्ति देखा जाया, तो गौभुमुक्त होती है, लेकिन भौगणाजी चाहें, इसको भात बात हो, लोगों को समझाना है, कैसे समझाना है, फिर आपने कहा कि हमारे सास्तों में यह की गंगा है, जो पवित्र करती है, यह करता है, सो करता है, साथ जार उत्रों कुलतार दिया, और आज पर तमानियों भौगणाजी ने कहा कि गंगा आवास्तव में, बावन प्रतिसक्त लोग गंगाजम को पी रहे हैं, पीने का काम कर रहे हैं, 60 परसेंटेज हो, साथ परसें खेती कर रहे हैं, तो भुगती भी होगा, बुगती भी होगे, अब रही बाद गोवमूत्र की, कि गोवमूत्र के बारे में गोवन जीने बताया हमारे सात्रों में दिका कि यस्ति-गस्ति कतम पापम देही तिष्ट इमाम के राश्नाय पंचिकभ्या से हर्दक्री विवं गोवमूत्र में कैंसर जैसी बिमारी को भी खतम करना है, अस्तिमने होती है हड़ी, हड़ी के अंदर भी जो छुपावा पाप, हमारे सास्त्रों में पाप, पाप कहते थे और आजकर डॉक्टर उसको बिमारी बोलते हैं, बिमारी का ही नाम पाप है, पाप ही बिमारी है, तो गोवमूत्र है, जो मतरब कहते हैं कि यह लिए हम उसका पंच गर्विया बिलकुल उसका जो माप है, उस डंक से उसको बनाए जाएंगा, उसको पीएंगे, तो कंशर जैसी घातक बिमारी को भी गोवमूत्र है, जो उसको समाथ करना है, यह है कि बहुगण जी, बहुत बहुत समर्द, बहुत सादुबार है, और आपका जो दिचोदह जनवरी दो हजार परचीज की जो आपकी जो रेडी है, जो आपका मिशाल है, वो अवश्य शप्रपन होगा, बगवान काशिविश्वना से हम अव्राजना करते हैं, निद्याले कर दोबाद कर्षे, आपक का दुना ररा क्ला थार लिए पार्ट कर दोगे आप अमारी आपाफ आगी बाद कि भी इसी कि अजया जा जा जाल को उगा, बोट इसाद माद आपो ओधितरी किर भाद को